आज की कहानी का टाइटल है समझदार कौन और कहानी पूरी सुने के बाद प्लीज आप लोग चैट सेक्शन में बताना कि एक्शली समझदार है कौन तो देखो चलो हुआ क्या एक बूड़ा सा आदमी एक ठेले पे ना तर्बूज बेच रहा था अब उसने तर्बूज बेचने के लिए एक बोड लगा रखा था और बोड पे लिखा था एक तर्बूज 30 रुपे का लेकिन 3 तर्बूज 100 रुपे क बोला अंकल एक तर्बूज दे दो क्योंकि 30 रुपे का एक तर्बूज था फिर उसने वापस 30 रुपे दिये बोला अंकल एक और 30 रुपे लो और एक और तर्बूज दे दो अंकल ने फिर दे दिया फिर हस्तर बोलता है अंकल देखो मैंने आप से 3 तर्बूज 90 रुपे म अब अंकल ने जो उसके बाद जवाब दिया, वो बहुत मज़ेदार है, मुझे बड़ा मज़ा है सुनके, अंकल मंद मंद मुस्कुराते वे बोला, बेटा, आज कल के बच्चे बड़े स्मार्ट हैं, वो चाहें तो एक तरबूज खरीद सकते हैं, लेकिन वो मुझे बिजन इसे क्या सीखा, चाट में लिखो, और जो सबसे अच्छा moral of the story बताएगा, उसे एक टु मोटिवेशन की तरफ से कुछ न कुछ recognition जरूर मिलेगा, तो चाट में लिखना, ऐसी stories के लिए, subscribe कर लेना, और वीडियो को like करना, और लोगों के साथ share भी करना, ताकि सबकी knowledge तरहन से क्या करने, ते। वस्था करने में करता है, तो सबस्तिकर बताएगा, थो में खेसे लिएएँग्राओम्ती का हम घरुमर काने में लिखनेत प्ыврипतितर के सबक्राभ आदेट।पे अशलकों कर देएते ह।, मैंने हम सबस्ह बनेंने क कम मैंत।, क lijसम चरते यह No I.P3